जिस बंगले को लेकर के सम्राट चौधरी ने तेजस्वी प्रसाद यादव को कभी ये बोला था कि वो हमारे बंगले पर कब्जा करके बैठे हैं, उनकी फितरत है कब्जा करना, वही बंगला आजकल खाली पड़ा हुआ है और सम्राट चौधरी उस बंगले में कदम तक नहीं रख रहे हैं। इसके पीछे की कहानी जब आप सुनेंगे तो आपको हंसी भी आएगी और आप सोचने पर मजबूर भी हो जाएंगे कि क्या सच में ऐसा भी हो सकता है। अब समझिए इस बात को कि सम्राट चौधरी तेजस्वी यादव वाले उस बंगले में नहीं जाना चाहते हैं और इस कारण से बिहार सरकार से ये आग्रह किए हैं कि उनको दूसरा बंगला आवंटित किया जाए और फिर बिहार सरकार ने उनको दूसरा बंगला आवंटित भी कर दिया है। लेकिन इसके पीछे का कारण क्या है? तो दरअसल बात यह है कि जिस बंगले को सम्राट चौधरी को पहले अलॉट किया गया था, उस बंगले की कहानी ऐसी है कि जो जो उस बंगले में रहा है उसका पद जो है कुछ ही दिनों के भीतर चला गया है। मतलब ये कि अगर आपको पद पर बना रहना है तो उस बंगले से आप दूर रहिए और शायद यही बात जो है सम्राट चौधरी के दिमाग में घर कर गई और इस कारण से सम्राट चौधरी ने अपने घर का पता ही बदलवा लिया। अब पूरी कहानी क्या है, क्यों ऐसा कहानी कहा जा रहा है, इन सभी मुद्दों पर विस्तार से बात करेंगे, लेकिन उससे पहले आप हमारा परिचय जान लीजिए। नमस्कार, मेरा नाम वेद प्रकाश है। आप Janta Junction देखना शुरू कर चुके हैं और कैमरे के पीछे हैं विशाल। अब आइए सीधा आपको ले चलते हैं उस कहानी पर। दरअसल बिहार सरकार ने अपने उप मुख्यमंत्री के लिए एक स्पेशल बंगला रखा है, जिस बंगले का पता जो है वो फाइव सर्कुलर रोड है। फाइव सर्कुलर रोड पर स्थित बंगला जो है वो बिहार सरकार में जो भी नंबर वन की पोजीशन में उप मुख्यमंत्री होता है उसको वो बंगला दिया जाता है। नंबर वन हम इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि अभी बिहार सरकार में दो उप मुख्यमंत्री हैं। अगर कोई एक उप मुख्यमंत्री है तो उसका पता जो है सामान्य तौर पर फाइव सर्कुलर रोड होता है, वही वाला बंगला होता है जिसमें तेजस्वी प्रसाद यादव का कब्जा था। तेजस्वी प्रसाद यादव रह रहे थे और उस बात को लेकर के खूब खींचातानी हुई थी। अब सम्राट चौधरी उस बंगले में कदम नहीं रख रहे हैं। कदम इसलिए नहीं रख रहे हैं क्योंकि उस बंगले के बारे में ये देखा गया है कि जब जब कोई उप मुख्यमंत्री उस बंगले में रहा है उसका पद, पद जो है वो डेढ़ से दो साल के भीतर भीतर चला गया है और ये एक लंबी कहानी रही है, इसको आप समझ लीजिए। और इस कारण से ये खबरें चलने लगी हैं कि वो बंगला ही मनहूस है और शायद वो बंगला ठीक नहीं है। अब इस बात को पुख्ता करने के लिए सबूत जो दिए जा रहे हैं वो देख लीजिए आप। 2015 का विधानसभा चुनाव होता है, महागठबंधन के साथ नीतीश कुमार सरकार में आते हैं चुनाव लड़ करके जीत करके, और तेजस्वी प्रसाद यादव बनते हैं उप मुख्यमंत्री। और फिर पांच सर्कुलर रोड बंगला जो होता है वो तेजस्वी यादव का अपना पता हो जाता है। तेजस्वी यादव अपने मन के हिसाब से खूब सुंदर सा बंगला बनवाते हैं, उसमें काम करवाते हैं और फिर दो साल के भीतर भीतर तेजस्वी प्रसाद यादव की सरकार चली जाती है, नीतीश कुमार अपना पाला बदल लेते हैं और होता यह है कि तेजस्वी प्रसाद यादव से उस बंगले को छीन लिया जाता है। तेजस्वी प्रसाद यादव उस बंगले को खाली नहीं करना चाहते थे और इस कारण से वो कोर्ट तक जाते हैं, लेकिन कोर्ट से फिर जो है मामला सरकार के पक्ष में आता है और तेजस्वी प्रसाद यादव को उस बंगले को खाली करना पड़ता है। फिर 2017 में जब नीतीश कुमार पाला बदलते हैं तो Bihar का उप मुख्यमंत्री बनते हैं सुशील कुमार मोदी। वो सुशील कुमार मोदी जो भारतीय जनता पार्टी से थे और उसके बाद सुशील कुमार मोदी जो हैं उस बंगले में रहने जाते हैं। सुशील कुमार मोदी पर भी उस बंगले का साया पड़ता है और साया ऐसा पड़ता है कि दोबारा जब 2020 के विधानसभा चुनाव के बाद सरकार बनती है तो सुशील कुमार मोदी उप मुख्यमंत्री नहीं बन पाते हैं। मुख्यमंत्री का पद जो है दो व्यक्तियों को दिया जाता है भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। उनमें से एक का नाम Tarkishor Prasad और दूसरा का नाम रेणु देवी था। अब Tarkishor Prasad नंबर वन की पोजीशन में थे और इस लिहाज से उप मुख्यमंत्री का बंगला जो है वो Tarkishor Prasad को दे दिया जाता है और फिर कुछ समय बाद जो है उस बंगले का साया तारकिशोर या प्रसाद पर पड़ता है और Tarkishor Prasad का भी जो है डिप्टी सीएम का पद चला जाता है। नीतीश कुमार पाला बदलते हैं और पाला बदल करके 2022 में आ जाते हैं तेजस्वी यादव के साथ और फिर एक बार तेजस्वी यादव को जो है वो बंगला अलॉट किया जाता है। तेजस्वी प्रसाद यादव 17 महीने डिप्टी सीएम के तौर पर काम करते हैं और फिर एक बार नीतीश कुमार अपना पाला बदलते हैं और फिर तेजस्वी प्रसाद यादव का डिप्टी सीएम का पद चला जाता है। और अब सम्राट चौधरी जो है उप मुख्यमंत्री में नंबर वन की पोजीशन में है और इस कारण से ये बंगला जो है उनको अलॉट किया गया था। लेकिन शायद इन्हीं सब चीजों को देख करके सम्राट चौधरी डर गए और इस कारण से उनको लगा होगा कि शायद हम भी अगर इस बंगले में रहने जाते हैं तो हमारा भी पद चला जाएगा। और इस कारण से सम्राट चौधरी ने बिहार सरकार को एक आवेदन दिया। आवेदन ये दिया कि उनका पता बदला जाए, उनको नया बंगला अलॉट किया जाए। और तब जो है पांच नंबर रोड सर्कुलर रोड बंगले को छोड़ करके सात नंबर सर्कुलर रोड पर बंगला उनको अलॉट किया गया और सम्राट चौधरी जो हैं अब उसी बंगले में रह रहे हैं। अब आप इस बात को समझ लीजिए कि तेजस्वी प्रसाद यादव का जो फेवरेट बंगला है उसको लेकर के कहानी ये चलने लगी है गलियारों में, राजनीतिक गलियारों में, कि उस बंगले में जो भी रहा है और जो भी रह रहा है उसका पद चला ही जाता है और इस कारण से वो बंगला ठीक नहीं है। अब बिहार सरकार के किन कोई और मंत्री को ये बंगला अलॉट किया जाएगा और फिर देखना ये दिलचस्प होगा कि क्या उनका पद रहता है या फिर उनका भी चला जाता है। लेकिन फिलहाल सम्राट चौधरी शायद इसी डर के कारण जो है अपने बंगले का पता बदल लिए हैं और अब जो है सात सर्कुलर में वो शिफ्ट हो गए हैं। बाकी आप इस खबर को लेकर के क्या सोचते हैं, इस बंगले को लेकर के आप क्या सोचते हैं, अपनी राय कमेंट करके हम तक भेजिएगा जरूर और देखते रहिएगा जनता जंक्शन। बहुत बहुत धन्यवाद।